शिवु शक्तियां आ गई भरती पे शिवु शक्तियां आ गई घर घर में होती है जिनकी पूजा चैतन में वो देवियां आ गई शिवु शक्तियां आ गई भरती पे शिवु शक्तियां आ गई ओम शान्ति भारत त्यवहारों का देश है और यहां हर त्यवहार बड़े उमंग उच्सा के साथ फुल एनर्जी के साथ मनाये जाते है चारों और ऐसा उमंग उच्सा चा जाता है नवीनता का वातावरण बनने लगता है लोगों की खुशी का पारावार नहीं होता और यह हर त्यवहार हमें कोई न कोई प्रकार की सीख देता है कोई उपदेश देता है कोई संदेश देता है लेकिन आज ये आध्यात्मिक महत्व धीरे धीरे लुप्त होता जा रहा है और लोग उस तथ्य को न समझने के कारण साधारन रिती से एक रीत रसम के रिवाज से मनाना शुरू कर दिया है वैसा ही ये त्यवहार नवरात्री का कहा जाता है कि साल के अंदर चार नवरात्री होती है दो नवरात्री गुप्त मानी गई है और दो नवरात्री चैतर की बसंद नवरात्री और ये शार्दिय नवरात्री को प्रमुख माना गया है और नौ दिन लोग विशेश जीवन के अंदर कई प्रकार के संयम अपनाते हैं चाहे आहार से संबंदित संयम हो, व्यावहार से संबंदित संयम हो, विचारों से संबंदित संयम हो इसी के साथ साथ मानसिक संयम, स्वच्छता का संयम और अनेक प्रकार के संयम को अपनाते हैं और ये संयम से व्यक्ति के जीवन के अंदर क्या प्रभाव पड़ता है तो जब ये नवरात्री के नौ दिन होते हैं और चारो नवरात्री को अगर लिया जाए तो 36 दिन जो होते हैं साल के विशेश ये रुतु परिवर्तन का समय होता है और ये रुतु परिवर्तन के समय में नैचरल है अनेक प्रकार की बातावरन के अंदर कुछ किटानों होते हैं, कई प्रकार के जीव जन्तू होते हैं जो कई प्रकार की बिमारियों को निर्मित करने के कारण बनते हैं तो वैसे समय में जब व्यक्ति नौ दिन सहियम रख करके उस रुतु परिवर्तन के विशेश समय पर जब उसको आचरण में लाता है, तो उसके शारिरिक स्वास्त के उपर इतना प्रभाव नहीं पड़ता है वैसे अगर देखा जाए, तो ये नवरात्र के त्यवहार नारी सम्मान के लिए मनाया जाता है और नारी का हर स्वरूप सम्मानिया है, पूजनिया है कहा भी जाता है कि जहाँ नारी का पूजन होता है, वहाँ देवताएं भी उस आंगन में खेलते हैं और इसी लिए उस नारी के सम्मान में ये जो त्यवहार है विशेश नौ रात्री, ये नौ पवित्र रात्रियों का महत्व है भारत में ये दो त्यवहार नौ रात्री और शिव रात्री के साथ ये रात्री शब्द जुड़ा है और ये रात्री शब्द कोई 24 घंटे के दिन और रात्री के ये तरफ संकेत नहीं कर रहा है लेकिन जब संसार के अंदर चतुर्यों के अंत के समय में जब घोर अज्ञानता के रात्री होती है तो कहीं प्रकार की आसूरी प्रवरतियां व्यक्ति के जीवन में उभरती है और जिस कारण से नारी के सम्मान को कहीं न कहीं आगात पहुचाने का प्रैत्न करते हैं इसलिए ये नवरात्री का त्योहार सुचित करता है कि शिव की उत्पन की हुई ये शक्तियां है जिसको देवियों के रूप में दर्शाया है क्योंकि अगर परमात्मा के बाद इस संसार के अंदर कोई में अथा क्षमता अगर है तो वो है एक मा, नारी या देवी के रूप तभी तो कहा जाता है कि परमात्मा ने अपने बाद जो शक्ति और क्षमता के साथ इस संसार के अंदर किसी को गर रचा है तो वो है एक नारी, देवी तभी उनको शिव शक्तियों के रूप में पूजन या गायन करते हैं ये नव रूप जो है देवियों के ये वास्तों में नारी के जीवन चक्र को दर्शाते हैं और ये जीवन चक्र की हर अवस्था पूजनिया है सर्व प्रथम नारी के प्रथम अवस्था शैल पुत्री के रूप में शैल पुत्री की कथा हम सभी जानते हैं के कहा जाता है के शैल पुत्री का पूर्व जन्म सती का दर्शाया है जहां वो शिव के साथ विवाहित थी और जब उसके पिता ने यग्य रचा और शिव जी को निमंत्रण नहीं दिया बाकी सभी देवताओं को निमंत्रत किया तब सती ने जाकर के विरोध किया जब उसके पिता ने यह परिवार के अन्य सदस्यों ने गलत शब्दों का प्रयोग करके उसको अपमानेत किया तभी कहा जाता वो यग्य कुण में कूद जाती है क्योंकि उसको शिव के प्रती इतना आदर भाव सम्मान का भाव था तो वो कूद जाती है और अपने प्राण त्याग देती है तब कहा जाता कि दूसरे जन्म में वो शैल राज की पुत्री के रूप में जन्म लेती है इसलिए उसको शैल पुत्री कहा गया शैल पुत्री यानि एक छोटी सी कन्या वैसे भी भारत में जब भी कन्या का जन्म होता है तो यही कहा जाता है कि लक्षमी आई लक्षमी का स्वरूप माना गया है और इसलिए वो कन्या एक निर्दोश पवित्र जिनके प्रगट होने से भी वातावरण के अंदर चारो और पवित्रता का आभा मंडल फैल जाता है और यह प्रभा मंडल ऐसा होता है कि जिस प्रभा मंडल में वो बहुत सुन्दर स्वरूप उसका दर्शाती है अर्थात अनेक प्रकार की संपत्ती लेकर के वो इस संसार में प्रगट हुई है तो जब भी कन्या का जन्म हो पवित्रता की शक्ती उसके साथ घर में आती है अर्थात एक पॉजिटिव उर्जा सारे घर के अंदर फैल जाती है पवित्र स्वरूप बड़ा निर्मल स्वरूप उता है निर्मलता का प्रतीक पवित्रता का सिंबल असी लिए उसको दिखाया के हाथ में त्रिशूल के साथ साथ कमल पुष्प है त्रिशूल अर्थात के ये कन्या के अंदर तीनों ही स्वरूप है मा दुर्धा का स्वरूप है मा लक्ष्मी का स्वरूप है और मा सरस्वती का स्वरूप है इसलिए ऐसी कन्या के जन्म पर हमें शोक नहीं करना है लेकिन हर रिती से उसका स्वागत करना है उस उर्जा को सारे घर के अंदर और प्रवाहित करने देना है भावार्थ ये है कि वर्तमान समय को मनुष्य को ये संदेश जाता है शैल पुतरी के माध्यम से कि कभी भी ऐसी पुतरी का ब्रुण हत्या कभी नहीं करने चाहिए क्योंकि नहीं तो एक देवी को मारने का जो पाप है वो बहुत अधिक माना गया है तो नवरात्री का पहला दिन शैल पुतरी का अर्थात कन्या का स्वागत करो कन्या को सम्मान दो और वो कन्या के पवित्र आभा मंडल के रोश्णी को अपने जीवन के उत्थान के लिए स्विकार करो ब्रुन हत्या करके आज मनुष्य अगर देवी की पूजा करे तो वो तो कोई फाइदा नहीं है घर में आई लक्षमी को त्याक कर दे और फिर मंदिरों में जाकर के देवीयों की पूजा करे तो उससे प्राप्ति क्या होगी ये कन्या भी शिव शक्ति है और शिव शक्ति के रूप में आपको एक वरदान के रूप में प्राप्त हुई है क्योंकि जो ये शक्ति का सम्मान करता है पर मात्म शिव के भी आशिरवाद के पात्र बन जाता है तो इसलिए आईए आज प्रथम दिन अवरात्र का बड़े धूमधाम से उस शैल पुत्री अर्थात पवित्र कन्या का हम स्वागत करें अपने जीवन में भी और अपने जीवन में उसका सम्मान करते हुए उस पर मात्म शिव का आदर करें रिस्पेक्ट करें उसका रिगार्ड रखें ये पवित्रता की शक्ति हम स्वयम में भी धारण करते हैं तो चलिए थोड़ी देर के लिए हम आवाहन करते हुए उस देवी का अपने अंदर भी उस पवित्रता की शक्ति को आवाहन करते हैं तो कुछ क्षण के लिए अपने मन को पवित्र भावनाओं से जंक्रित करें कि विश्वलाइज करें कि मैं एक पवित्र आत्मा हूँ मेरा स्वरूप शुद्ध और निर्मल है चारो और निर्मल प्रकंपन के प्रभा मंडल को देख रही हूँ और स्वयम को उस प्रभा मंडल में समाले हैं मैं आत्मा शक्ति हूँ परमात्म शिव की शक्ति हूँ और परमात्मा से पवित्र किर्णों को स्वयम में धारन करती हूँ Aum Shanti Shanti झाल